महिला पर्यवेक्षक की क्लास प्रारंभ करते हैं, जिसमें आज हम रिवीजन की क्लास देखेंगे, यानी कि प्रैक्टिस सेट रहेगा, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी करेंगे। महिला पर्यवेक्षक की क्लास प्रारंभ करते हैं, जिसमें विटामिन से प्रमुख प्रश्न देखने वाले हैं, जिसमें ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी रहने वाला है। तो सबसे पहले हम आपको बेसिक कॉन्सेप्ट समझाएंगे कि विटामिन के प्रमुख कार्य क्या हैं, विटामिन के स्रोत, कमी से होने वाले रोग, सभी जितने भी यहाँ पर विटामिन से पूछे गए हैं वो आपको हम कराएंगे। इनसे पहले अगर पहली बार आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके रख लीजिएगा। स्टार्ट करते हैं फिर यहाँ पर विटामिन के प्रमुख कार्य, प्रमुख स्रोत, कमी से होने वाले रोगों से संबंधित प्रश्न देखेंगे। तो सबसे पहले आप ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करने से पहले एक बार रिवाइज कीजिएगा कि ये होता क्या है विटामिन। तो स्टार्ट करते हैं, इसके बाद हम आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कराने वाले हैं, ठीक है। तो देखिए, मेरी मेहनत को ज़ाया ना करते हुए, अधिक बातें ना करते हुए क्लास पर ध्यान दीजिएगा कि विटामिन के कार्य, विटामिन किसे कहते हैं। तो विटामिन जटिल कार्बनिक पदार्थ होते हैं तथा शरीर की उपापचयी क्रियाओं में भाग लेते हैं। इन्हें वृद्धि कारक भी कहते हैं। क्या कहते हैं? वृद्धि कारक भी कहते हैं। इनकी कमी से अपूर्णता रोग हो जाते हैं। ये कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन तथा गंधक आदि के तत्वों से बने जटिल कार्बनिक यौगिक होते हैं। ये अल्पांश में हमारे शरीर को स्वस्थ एवं निरोग रखने के लिए आवश्यक होते हैं। इनकी कमी से अनेक रोग हो सकते हैं। तो आपके एग्ज़ाम में, यानी कि महिला पर्यवेक्षक के एग्ज़ाम में यहाँ से प्रश्न बनेंगे। जैसे कि आप देख सकते हैं कि जल में घुलनशील विटामिन जैसे स्रोत, तो जल में घुलनशील कौन से हैं? अगर आप व्यापम की तैयारी कर रहे हैं या फिर पीएससी की तैयारी कर रहे हैं, उसके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है, क्योंकि विटामिन से बहुत सारे एग्जामों में प्रश्न पूछे जाते हैं। तो विटामिन के ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करने से पहले एक बार थ्योरी को समझ लीजिएगा, आपका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन ऐसे ही बन जाएगा। तो देखिए, जल में अगर घुलनशील विटामिन पूछेगा तो बी और सी याद रखना। जल में अगर विटामिन घुलनशील पूछेगा तो बी और सी, और वसा में घुलनशील विटामिन पूछेगा तो ए डी के। याद करने का तरीका आपको इतना आसान है। देखिए, अगर जल में पूछा जाए घुलनशील बी सी, जल में घुलनशील पूछा जाएगा तो बी सी, वसा में घुलनशील पूछा जाएगा ए डी के। ये आपका विटामिन है, इसको याद रख लीजिएगा, ऐसे ही क्वेश्चन एग्जाम में पूछता है। विटामिन की खोज किसने की है? तो विटामिन की खोज एफ जी हॉकिंस ने की है। किसने की है एक बार कमेंट करके बताइएगा, एफ जी हॉकिंस। याद रखिएगा, विटामिन की खोज किसने की है? F G Hawkins. अगर मैं बीच बीच में आपको क्वेश्चन करूं तो आप इसका आंसर जरूर दीजिएगा, ठीक है, तभी आपको मुझे अच्छा लगेगा। और इस वीडियो पर मेरी मेहनत को ज़ाया न करते हुए बिना कहे आप लोग वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, है ना। तो देखिए, अब हो गया। इसके बाद विटामिन की खोज किसने की है, तो इतना बस याद रखना, इस पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है।
अब चलिए विटामिन की कमी से होने वाले रोग देखते हैं, क्या-क्या रोग हो सकते हैं, आपको पूरा डिटेल आपको पूरा बताने वाला हूं, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पर देखते हैं कि विटामिन की कमी से कौन-कौन होता है रोग। तो विटामिन ए की कमी से आपका होता है रेटिनॉल व जीरोप्थेल्मिया। एक बार फिर से समझिएगा, विटामिन इसको याद रख लीजिएगा या फिर इसका हम पीडीएफ आपको देंगे व्हाट्सएप ग्रुप में, अगर जुड़ना चाहो तो डिस्क्रिप्शन के नीचे लिंक में दिया गया है, ठीक है। तो देखिए विटामिन से कौन-कौन से रोग व कमी से होते हैं, यहाँ से आपके एग्जाम में प्रश्न बनेंगे तो एक बार अच्छे से इसको पढ़ लीजिएगा या फिर स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तो देखिए विटामिन ए की कमी से आपका रेटिनॉल जीरोप्थेल्मिया, विटामिन बी की कमी से बेरी बेरी रोग, रक्ताल्पता, विटामिन सी की कमी से स्कर्वी रोग यानी कि त्वचा में स्कर्वी रोग हो जाता है, ठीक है। विटामिन डी की कमी से रिकेट्स ऑटोमेल्सिया, विटामिन ई की कमी के कारण प्रजनन शक्ति का कम हो जाना, विटामिन के की कमी से रुधिर का थक्का देर से जमना। यहाँ तक क्लियर हुआ तो हम आपको बेसिक कॉन्सेप्ट समझाएंगे, ध्यान से समझना, यहाँ पर बातें नहीं कीजिएगा ना। अभी आपको मैं क्लास करा रहा हूँ, यहाँ से अगर आप अच्छे से पढ़ लेते हैं, रिवीजन कर लेते हैं तो आपका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन ऐसे ही इजीली इजीली ही बन जाएगा। मतलब आपको कोई भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, फिर भी आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कराएंगे इसके बाद। तो देखिए विटामिन की इसके स्रोत, कार्य, प्रभाव, कमी से होने वाले रोग से प्रश्न देखेंगे। तो देखिए वसा में घुलनशील कौन कौन से है, विटामिन ए और डी। यहाँ से देख लेते हैं कि वसा में घुलनशील कौन कौन से है। तो विटामिन बी सी आपको बताया था पहले, एक मिनट ना, पहले आपको मैं बताया था कि जल में अगर घुलनशील पूछे जाए तो बी सी, और वसा में पूछा जाएगा तो आप बताएंगे ए डी के, याद रखना एग्जाम में। और चलिए स्टार्ट करते हैं पहले वसा में घुलनशील रेटिनॉल है ना, ये आपका हो जाएगा रेटिनॉल, जो कि दूध, मक्खन, अंडा, जिगर, मछली का तेल स्रोत हैं। कोई का प्रभाव होता है नेत्र, यानी कि कौन सा प्रभाव होता है नेत्र की रोड्स, राड्स संश्लेषण, एपिथेलिया स्तर में वृद्धि, कमी से होने वाले रोग है रंधौती। ये एग्जाम में नहीं पूछ सकता, लेकिन ये जो टॉपिक बता रहा हूँ ना, ये वाला, ये पॉइंट रेटिनॉल और ये वाला, ये दो टॉपिक पढ़ना आपका, ये इतना ज़्यादा नहीं पूछेगा तो है ना। तो चलिए आपको डीप जाने की ज़रूरत नहीं है, मैं आपको बता रहा हूँ। तो ये आपको विटामिन डी से कालो कल्फोलसोराल, कालो कल्फोलसोराल, ठीक है, ये इतना नहीं पूछते, इसको छोड़ दीजिएगा। चलिए यहाँ से देखते हैं, जो जो पूछता है उसी को टॉपिक में बता रहा हूँ, ठीक है, जो जो पूछे जाएगा। ये भी नहीं पूछता, इसको छोड़ दीजिएगा। यहाँ से देखिए जल में घुलनशील, यहाँ से पूछता है बी वन थायमिन है ना, तो बेरी बेरी रोग होता है। बी टू राइबोफ्लोविन, ये आपका ये वाला नहीं पूछता ना, इसको छोड़ दीजिएगा। ये वाला इसको भी छोड़ दीजिएगा। यहाँ ये वाला देखिएगा विटामिन सिक्स से, तो विटामिन सिक्स है पायरोडॉक्सिन, ये आपका चर्म रोग यानी कि पेशीय विटामिन बी सिक्स पायरोडॉक्सिन की कमी से होता है रक्ताल्पता, ठीक है। किसकी कमी से? दूध, यीस्ट, मांस, अनाज, जिगर, ये सब इसके महत्वपूर्ण उपयोग हैं, ठीक है। विटामिन बी बारह आएगा साइनोकोबाल्मिन, यानी कि बी बारह आपका रहेगा साइनोकोबाल्मिन, इसमें मांस, मछली, अंडा, जिगर, दूध, बैक्टीरिया ये सब रहते हैं। वृद्धि रोगाणु का निर्माण करते हैं, रक्त क्षीण और धीमी वृद्धि होती है, ठीक है। चलिए अब देखते हैं यहाँ पर फॉलिक अम्ल समूह। तो देखिए फॉलिक अम्ल समूह हरी पत्तियां, सब्जियां वगैरह में रहती है, इसके कारण रक्त क्षीणता, धीमी वृद्धि होती है। एच बायोटिन यानी कि चर्म रोग, बालों का झड़ना, तंत्रिका तंत्र में विकार, यानी कि एच बायोटिन की कमी के कारण होता है, ये याद रखना, एच बायोटिन की कमी के कारण होता है। उसके बाद विटामिन सी है, नींबू, वंश के फल, टमाटर वगैरह, स्कर्वी रोग होता है। इतना ज़्यादा ये नहीं पूछेगा आपके लिए, सिर्फ विटामिन ए बी सी में कौन सी कमी होता है, क्या होता है, ये सब पूछेगा, ठीक है। तो चलिए आप देखते हैं सबसे पहले यहाँ पर आपके लिए याद करने का हम ट्रिक आपको बताएंगे, कैसे पढ़ा जाता है, कैसे याद किया जाता है। तो सबसे पहले हम विटामिन ए के बारे में देखते हैं। तो विटामिन ए रासायनिक नाम क्या होता है? विटामिन ए का रासायनिक नाम रेटिनॉल। कमी से कौन सा रोग होता है? रंधौती। याद रखना विटामिन ए के रासायनिक नाम है आपका रेटिनॉल। कमी से रोग रंधौती। स्रोत क्या है? गाजर, दूध, अंडा और फल। याद रखने का तरीका, विटामिन ए का रासायनिक नाम है, ठीक है। तो अब यहाँ पर देखिए विटामिन ए का रासायनिक नाम क्या है? रेटिनॉल। एग्जाम में कैसे कैसे प्रश्न पूछे जाएंगे ये आपको मैं बता कर रहूँगा, ठीक है। मेरे कहने का मतलब है ये आप पढ़ लेते हैं ना, आपका क्वेश्चन आसानी से बन जाएगा। अभी आपको बताया क्वेश्चन यहाँ पर आंसर बन गया है ना। मानव शरीर में इन्फेक्शन रोकने के लिए कौन सा विटामिन मदद करता है? तो विटामिन ए। मानव शरीर में इन्फेक्शन को रोकने के लिए विटामिन ए आपकी मदद करता है। अब देखिएगा कौन सी विटामिन से प्रतिरक्षा प्रदान करता है, तो विटामिन ए के कारण। विटामिन ए का सर्वोत्तम स्रोत क्या है? गाजर, ठीक है। मानव शरीर में विटामिन ए भंडारित होता है किसके कारण? ए, विटामिन ए यानी कि यकृत में। मानव शरीर में विटामिन ए भंडारित किसमें होता है? यकृत में। विटामिन ए और बी के आविष्कार कौन है? तो विटामिन ए और बी के आविष्कार है आपका मैकुलन। उसी प्रकार परजीनी फसल यानी कि स्वर्ण चावल किस वांछनीय लक्षण के लिए तैयार की गई है? Vitamin A. निम्नलिखित में से कौन सा है जो विटामिन ए के प्रचुरतम स्रोत है? जल्दी से बताइएगा। विटामिन ए का प्रचुरतम स्रोत आम, सबसे ज़्यादा आम है, ठीक है। गोल्डन चावल का एक प्रचुरतम स्रोत क्या है? विटामिन कारण क्या है? उत्तर ए, विटामिन ए। गोल्डन चावल जो होता है ना, विटामिन ए में होता है। रंधौती किस कमी के कारण होता है? विटामिन ए के कारण। विटामिन ए की कमी से कौन सा रोग होता है? विटामिन ए की कमी से आपका सी, नाइट ब्लाइंडनेस। अब विटामिन बी की जानकारी देखते हैं। तो विटामिन बी से कौन कौन से प्रश्न पूछे जाते हैं, कैसे प्रश्न आ सकते हैं। तो विटामिन बी वन की कमी से आपका रासायनिक नाम है थायमीन। कमी का रोग है बेरी बेरी रोग। स्रोत है मूंगफली, आलू और सब्जियां खाने से आपका विटामिन बी वन की कमी खत्म हो जाती है। उसी प्रकार विटामिन बी टू के बारे में देखते हैं तो विटामिन बी टू रासायनिक नाम है राइबोफ्लाविन। कमी से रोग है त्वचा का फटना, आँख का रोग। अंडा, दूध और हरी सब्जी खाने से ये सब खत्म हो जाती है। विटामिन बी थ्री की कमी से कौन कौन सा रोग होता है? तो चलिए देखते हैं विटामिन बी थ्री से। रासायनिक नाम है निकोटिनेमाइड यानी कि नियासिन पैंथोनिक अम्ल। तो देखिए विटामिन बी थ्री से आपको कौन से कमी हो सकती है? पैरों में जलन, बाल सफेद है ना, मांस, दूध, टमाटर, मूंगफली खाने से ये सब नहीं होगा। विटामिन बी फाइव से देखते हैं तो पेंटोथेनिक अम्ल, ये मासिक विकार से संबंधित है, ये सब खाने से नहीं होता है। विटामिन बी सिक्स से देखते हैं तो विटामिन बी सिक्स का रासायनिक नाम है पायरिडॉक्सिन। ये कमी से रोग होता है एनीमिया या त्वचा रोग है नहीं। विटामिन बी सिक्स के कारण एनीमिया या त्वचा रोग होता है। विटामिन एच बी सेवन यानी कि यहाँ पर देखिए विटामिन एच बी सेवन रासायनिक नाम है बायोटिन। कमी के रोग कौन कौन से? बालों का गिरना यानी कि चर्म रोग। यीस्ट, गेहूं और अंडा खाने से ये सब नहीं होता। चलिए नेक्स्ट देखते हैं विटामिन बी ट्वेल्व। तो विटामिन बी का रासायनिक नाम है साइनोकोबालामिन, ठीक है। एनीमिया रोग, पांडु रोग, मांस, कलेजी, दूध खाने से नहीं होगा। तो चलिए देखते हैं अब ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन। तो विटामिन बी का रासायनिक नाम क्या है? तो विटामिन बी का रासायनिक नाम थायमिन है। बेरी बेरी रोग किस विटामिन की कमी से होता है? तो बेरी बेरी रोग विटामिन किसकी कमी से होता है? बी वन, याद रखना। विटामिनों में से किसमें कोबाल्ट होता है? तो कोबाल्ट किसमें पाया जाता है? बी बारह। विटामिन बी सेवन का रासायनिक नाम क्या है? तो विटामिन बी सेवन का बायोटीन की कमी के कारण। विटामिन बी सिक्स की कमी पुरुष में क्या हो जाता है? तो डी अरक्ता। निम्न में से साइनोकोबालामिन क्या है? तो साइनोकोबालामिन आपका बी ट्वेल्व। विटामिन सी की जानकारी देखेंगे यहाँ से। तो विटामिन बी सी की जानकारी रासायनिक नाम है एस्कॉर्बिक एसिड। कमी से रोग स्कर्वी, मसूड़ों का फूलना, आंवला, नींबू, संतरा और नारंगी खाने से विटामिन सी की कमी पूरी हो जाती है। तो विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है? तो विटामिन सी का रासायनिक नाम ए एस्कॉर्बिक एसिड। स्कर्वी रोग किस कमी के कारण होता है? तो स्कर्वी रोग आपका किसके कमी के कारण होता है? जल्दी से बताइएगा। सी के कारण।
चलिए देखिए विटामिन सी जो खट्टे फलों में पाया जाता है, चर्म को स्वस्थ रखने के लिए ज़रूरी है। सी कौन सा विटामिन गर्म करने पर नष्ट हो जाता है? ऐसा कौन सा विटामिन है जो गर्म करने पर नष्ट हो जाता है? Vitamin C. किस विटामिन की कमी के कारण मसूड़ों में रक्त में आता है? तो आपका विटामिन सी। विटामिन सी का सबसे अच्छा स्रोत क्या है? तो विटामिन सी का सबसे अच्छा स्रोत आंवला। आंवला विटामिन सी की कमी से त्वचा में रोग हो जाता है। सब्जियों को धोने से कौन सा विटामिन निकल जाता है? Vitamin C. तो ऐसा नहीं है कि सभी सब्जियों को धो दोगे तो विटामिन सी निकल जाएगा। विटामिन डी की जानकारी देखते हैं तो रासायनिक नाम है कैल्सीफेरॉल। कमी से होता है रिकेट्स, यानी कि सुखड़ा कहते हैं उसको। सूर्य का प्रकाश जरूरी है। कोलेकैल्सीफेरॉल का रासायनिक नाम क्या है? सामान्य, तो उसका आएगा आपका B, vitamin D. Vitamin D का सर्वोत्तम स्रोत क्या है? सूर्य का प्रकाश सबसे अधिक। मछलियों के यकृत के तेल में कौन सा विटामिन होता है? डी। बच्चों के अंगों की अस्थियां मुड़ जाती है किसकी कमी के कारण? Vitamin D. कौन सा विटामिन शरीर में भंडारित नहीं होता? Vitamin D. विटामिन डी की कमी के कारण कौन सा रोग होता है? रिकेट्स, पतलापन। वीडियो कैसा लग रहा है एक बार कमेंट करके बताएं। वीडियो अच्छा लग रहा है तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। सनशाइन विटामिन है डी। चलिए विटामिन ई के कारण देखते हैं, उसके बाद ख़त्म हो जाएगा ये पार्ट, है ना, चैप्टर, यानी कि एक ही चैप्टर में आपका विटामिन से संबंधित क्लासेस ख़त्म हो जाएगी। यहाँ से आपके पाँच से छः नंबर बनते हैं, एक बार रिवाइज कर लीजिएगा, है ना। एक बार में तो याद नहीं होगा, वीडियो को दो बार देख लेना, दो बार में नहीं होगा तीन बार देख लेना, एग्जाम से पहले इसको डाउनलोड कर लेना। चलिए विटामिन ई का सामान्य जानकारी देखते हैं। रासायनिक नाम टेकोफेरॉल। आप अगर आप गूगल में सर्च करते हो या कहीं भी अगर नोट्स लेते हो उसमें आपको मिल जाएगा, लेकिन ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपको नहीं मिलेगा, ठीक है। तो इसलिए दोनों के साथ साथ आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी करा रहा हूँ। तो चलिए देखते हैं विटामिन ई के कारण क्या क्या है। तो विटामिन ई का रासायनिक नाम क्या है? टोकोफेरॉल। विटामिन ई का महत्वपूर्ण स्रोत क्या है? गेहूं का अंकुर का तेल न, चलिए इसको छोड़ दीजिएगा। विटामिन ई की विशेष के लिए संपूर्ण जानकारी यानी कि महत्वपूर्ण क्या है विटामिन ई के लिए?
ग्रंथियों का सामान्य क्रिया के लिए, ठीक है। विटामिन के के सामान्य जानकारी देख लेते हैं। विटामिन ई से ज़्यादा उतना पूछता नहीं है, विटामिन ई से उतना ज़्यादा नहीं पूछता, मात्र ए बी सी और सी ई से नहीं पूछता ना, ई वाला। तो ये सबसे ज़्यादा विटामिन ए बी और सी से पूछता है ज़्यादा। चलिए के का देख लें क्या ऐसी ही। चलिए विटामिन के का सामान्य जन के रासायनिक नाम फिलोक्विनोन, कमी से रोग होता है रक्त का थक्का न बनना, टमाटर हरी सब्जियां। विटामिन ई का रासायनिक नाम है फिलोक्विनोन। यहाँ तक हमने प्रश्न देखा, यहाँ तक आपकी क्लास खत्म होती है। तो विटामिन से हम क्वेश्चन कर चुके हैं। चलिए ठीक है, नेक्स्ट क्लास में हम देखेंगे फिर और जो भी।